अच्छा सुनो, सब्सक्राइब करते वक्त ना घंटी बजा देना ताकि जब मैं ऑनलाइन आऊँ तो तुम्हारे फोन की भी।
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel पर। तो आज हम बात करेंगे सीटेट पेडागॉजी 2023 के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे स्टर्नबर्ग का त्रितंत्र का सिद्धांत। जी हाँ, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम इस वीडियो में देखेंगे। बुद्धि का त्रितंत्र सिद्धांत देखेंगे, प्रतिपादक है रॉबर्ट जे स्टर्नबर्ग 1985। तीन प्रकार की बुद्धि, देखिए जो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम इस वीडियो में देखने वाले हैं इसको पहले हम आपके सामने रख दे रहे हैं, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू से शुरू किया जाए और आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखेंगे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। स्टर्नबर्ग का त्रितंत्र का सिद्धांत, बुद्धि का त्रितंत्र सिद्धांत का अध्ययन करेंगे जो कि रॉबर्ट जे स्टर्नबर्ग द्वारा 1985 में प्रतिपादित किया गया था। स्टर्नबर्ग ने तीन प्रकार की बुद्धि को तीन उप सिद्धांतों के द्वारा समझाया है। बुद्धि का त्रितंत्र सिद्धांत प्रतिपादक है Robert J Sternberg. Robert J Sternberg ने मानव बुद्धि पर कार्य किया। इन्होंने मानव आईक्यू को चुनौती देते हुए कहा कि जरूरी नहीं है जिस व्यक्ति का आईक्यू लेवल कम हो वह अपने जीवन में सफल नहीं हो सकता है, तथा यह भी जरूरी नहीं कि जिस व्यक्ति का आईक्यू लेवल अच्छा हो वह निश्चित ही अपने जीवन में सफल होगा। एक सफल बुद्धिमान व्यक्ति की सफलता उसकी बुद्धि पर निर्भर करती है। प्रत्येक व्यक्ति में तीन प्रकार की बुद्धि होती है। तीन प्रकार में से वह किसी भी प्रकार की बुद्धि के क्षेत्र में सफलता प्राप्त कर सकता है। तीन बुद्धि के वर्णन के कारण इस सिद्धांत का नाम त्रितंत्र सिद्धांत है। स्टर्नबर्ग ने अपने द्वारा इस सिद्धांत में बुद्धि की व्याख्या की है। अब जरा देखते हैं, तीन प्रकार की बुद्धि को उन्होंने तीन उप सिद्धांतों के द्वारा समझाया है। त्रितंत्र सिद्धांत, पहला घटकीय उप सिद्धांत, विश्लेषणात्मक बुद्धि, इसमें तीन घटक होते हैं। पहला मेटा घटक, यह व्यक्ति को समस्या समाधान तथा योजना बनाने में सक्षम बनाता है। प्रदर्शन घटक, जब व्यक्ति किसी समस्या को हल करके करने के लिए मतलब योजनाएं बनाता है तो उन योजनाओं को लागू करने में यह घटक मदद करता है। ज्ञान अधिग्रहण घटक, किसी नई जानकारी को प्राप्त करने में, अमूर्त चिंतन करने में इस घटक का प्रयोग होता है। दूसरा पॉइंट आता है अनुभवी उप सिद्धांत, रचनात्मक बुद्धि। रचनात्मक बुद्धि में दो भाग होते हैं। पहला नवीन, यह किसी व्यक्ति की पहली बार समस्या से निपटने की क्षमता से संबंधित होता है। स्वचालन ऑटोमेशन, यह किसी व्यक्ति की स्वचालित रूप से दोहराए गए कार्यों को करने की क्षमता से संबंधित है। उदाहरण कुछ प्रश्नों से समझा जा सकता है। आप कितनी जल्दी नई समस्या को हल कर सकते हैं? क्या आपने नई कौशल का उपयोग करते हैं समस्या को हल करने के लिए? उदाहरण, जेम्स बॉन्ड हर समय नई समस्याओं से निपटने के लिए अपने ज्ञान और कौशल का उपयोग करता था, वह रचनात्मक बुद्धि रखता है।
संदर्भात्मक उपसिद्धांत। व्यवहारिक बुद्धि मतलब या प्रैक्टिकल इंटेलिजेंस। व्यवहारिक बुद्धि में तीन भाग होते हैं, अनुकूलन, एडाप्शन। व्यक्ति ने माहौल या नई समस्या से निपटने के लिए उसके अनुसार अपने अंदर बदलाव लाकर अनुकूल होने की कोशिश करता है। चयन, सिलेक्शन क्या है देखिए, जब व्यक्ति पूर्णतः नए वातावरण में आता आता है तो सोचता है कि कैसे पुराने पुराने वातावरण को नए वातावरण के हिसाब से बदला जाए। आकार देना, शेपिंग करना। इसके दौरान व्यक्ति खुद में कोई बदलाव नहीं लाता है, बल्कि उसने वातावरण को ही अपने हिसाब से बदल देता है। आसान शब्दों में व्यवहारिक बुद्धि का उपयोग रोजमर्रा के कार्यों जैसे घर, नौकरी, बाजार में आने वाली समस्याओं को दूर करने में किया जाता है। क्या बुद्धि का विश्लेषण कुछ प्रश्नों से किया जा सकता है? क्या व्यक्ति का आसानी से फायदा उठाया जा सकता है? क्या वह अपने आसपास की दुनिया में अच्छी तरह समायोजन कर सकता है? तो ये दोस्तों था। तो दोस्तों आज हमने इस वीडियो में देखा स्टर्नबर्ग का त्रितंत्र का सिद्धांत। अब इससे संबंधित क्वेश्चन अगर आपके पेपर में बन जाएगा तो आप चुटकियों में कर ले जाएंगे। चलिए मिलते हैं एक और वीडियो में। अगर आप लोग अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए। फिर मिलेंगे। Stay connected, have a nice day.